हेलो दोस्तों, मैं प्रोडक्ट रिव्यूअर आज आपके लिए लेके आया हूँ बहुत ही स्पेशल सेगमेंट जो कि है कार सेगमेंट। और कार सेगमेंट में भी आज हम बात करेंगे SUV सेगमेंट की, जहाँ पे हमारे पास है मारुति सुजुकी की दो बहुत ही स्पेशल कार्स। एक तरफ है S-CROSS और एक तरफ है VITARA BREZZA। अगर आप अभी कार का सोच रहे हैं SUV में ही अगर कोई कार लेना पसंद करते हैं और मारुति की लेना चाहते हैं तो इनमें से कौन सी लें, आज हम इसी पे बात करेंगे। लेकिन उससे पहले हम बात करते हैं दोस्तों SUV सेगमेंट की, जो कि अब बहुत ही कॉम्पिटिटिव सेगमेंट होता जा रहा है। यहाँ पे हमारे पास आ, सारी ब्रांड्स ने अपनी कार्स पोजीशन करी है। Hyundai ने जैसे वेन्यू क्रेटा पोजीशन करी हुई है यहाँ पे। इसके अलावा किया ने सेल्टोस लॉन्च करी थी इस साल के शुरू में। उसके अलावा फोर्ड की इको स्पोर्ट है, फिर और भी बहुत सारी कार्स हैं इसमें, निसान की किक्स है। इसके अलावा मारुति ने जैसे कि मैंने आपको बताया दो कार्स को यहाँ पे पोजीशन किया है, विटारा और S-CROSS। तो आजकल लोग ज़्यादा पसंद भी कर रहे हैं हैचबैक और सिडान से ज़्यादा आजकल लोग थोड़ा सा पैसा डाल के ये वाली कार्स लेना पसंद करेंगे। लेकिन अगर आप इनमें से दो कार्स लेना चाहते हैं, आज हम सिर्फ मारुति की कार्स की बात करेंगे, तो कौन सी लें और क्यों लें। बात करेंगे मारुति की S-CROSS की, जो कि है नेक्सा रेंज। मारुति की दो रेंजेस आती हैं, एक नेक्सा और एक अरीना। ये है Nexa range, Nexa dealership network के थ्रू ये बिकती है। इस ये एक SUV नहीं है, ये एक तरह की क्रॉसओवर है, नेक्सा प्रोडक्ट है। 2015 में लॉन्च हुआ था, 2017 में इसको रीमॉडल किया था। Diesel Petrol दोनों में आती हैं और दोनों में Diesel में पहले तक आती थी, लेकिन जब से BS6 के Emission Norms आए हैं, मारुति सुजुकी ने क्लियरली बोल दिया है कि वो अपनी Diesel वेरिएंट्स को डिसकंटिन्यू करेगी और सारी मॉडल्स को अब Petrol वेरिएंट्स में लाएगी। इसीलिए S-CROSS अभी अगस्त 2020 में ही इन्होंने Petrol वेरिएंट्स लॉन्च किए हैं। इनके चार वेरिएंट्स आते हैं, Sigma, Delta, Zeta, Alpha. Price range जो है 8.6 से 11.32 लैक्स है इसकी प्राइस रेंज। जो Petrol वाली कार्स हैं वो ऑलमोस्ट 30 से पचास हज़ार रुपये सस्ती हैं इन चारों वेरिएंट्स में। इसके अलावा अगर इनकी स्पेसिफिकेशंस की बात करें, परफॉर्मेंस मैट्रिक्स की बात करें, 1248 सीसी का इंजन है, 138 एनएम का टॉर्क है, 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन और 4 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन अवेलेबल है। डायमेंशंस देखिए दोस्तों, तो लेंथ जो है 4300 mm की है, जो इसकी लंबाई है 2600 mm का व्हील बेस है। ग्राउंड क्लियरेंस 180 mm का है दोस्तों, और माइलेज जो है मैनुअल का 18.55 किलोमीटर पर लीटर्स है, ऑटोमेटिक का भी ऑलमोस्ट सेम है। तो दोस्तों ये है S-CROSS के बारे में, नेक्सा का प्रोडक्ट है और नेक्सा रेंज में है, थोड़ा सा प्रीमियम है मारुति के लिए जिस तरह से उन्होंने इसको पोजीशन किया है। आ, और ये इसके चार वेरिएंट्स है। Petrol वाला जैसे मैंने आपको अभी बताया लॉन्च हुआ है।
अब brezza की VITARA BREZZA भी एक इनका बहुत ही शानदार वेरिएंट है, प्रोडक्ट मॉडल है। सब फोर मीटर SUV में है, अरीना रेंज में है। वो S-CROSS जैसे कि मैंने आपको बताया नेक्सा रेंज में आता है, ये अरीना रेंज में आता है। 2016 में ऑटो एक्सपो में लॉन्च किया था इन्होंने, सात वेरिएंट्स में आ, आता है ये। Diesel Petrol दोनों में अवेलेबल है। Diesel जैसे मैंने आपको बताया डिसकंटिन्यू हो चुका है इस साल से, मारुति सुजुकी ने क्लियरली बोल दिया है। सारे अब वेरिएंट्स उनके Petrol के ही कंटिन्यू रहेंगे। प्राइस रेंज इसकी 8.54 से 12.11 लैक्स की प्राइस रेंज है। स्पेसिफिकेशंस ऑलमोस्ट सेम है S-CROSS के जैसे। डायमेंशंस में अगर देखें तो 3995 का एम एम का लेंथ है, लंबाई है, 2500 का व्हील बेस है, ग्राउंड क्लियरेंस 200 एम एम की है, जो कि थोड़ी सी S-CROSS से ज़्यादा है। माइलेज देखें तो मैनुअल की 17 की है, ऑटोमेटिक की जो है 18.76 किलोमीटर पर लीटर है दोस्तों। आ, तो दोस्तों ये बात की हमने VITARA BREZZA की, आ, थोड़ी सी हाईलाइट्स हमने देखी VITARA BREZZA के बारे में। अब चलेंगे हम दोस्तों आगे। अगर हम इन दोनों मॉडल्स को कंपेयर करते हैं तो हम तीन मैट्रिक्स पे कंपेयर करेंगे। पहला है डिज़ाइन। डिज़ाइन में देखेंगे इन दोनों में से कौन सा बेटर परफॉर्म कर रहा है। तो देखिए दोस्तों, अगर एक तरफ हमारे पास क्रॉसओवर लुक है, एक तरफ हमारे पास बॉक्स शेप्ड SUV है जो कि है VITARA BREZZA, तो ये डिपेंड करेगा कि आपको इन दोनों में से किस तरह का लुक पसंद आता है, आप उसी लुक की तरफ जा सकते हैं। तो इसमें तो ऑलमोस्ट दोनों सेम हैं। जैसे मैंने आपको बताया S-CROSS जो है नेक्सा की रेंज है, जो कि एक प्रीमियम मारुति सुजुकी की रेंज है। आ, तो और दूसरी तरफ हमारी VITARA BREZZA है, वो एक सब फोर कॉम्पैक्ट SUV है, सब फोर मीटर कॉम्पैक्ट SUV है। तो अगर आप इन दोनों में से देखेंगे तो अगर आप प्रीमियम क्वालिटी थोड़ी सी पसंद करते हैं ऑलमोस्ट सेम प्राइस पे, तो आप मेरी तरह हिसाब से नेक्सा की S-CROSS की तरफ जा सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं इसके डायमेंशंस की। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, S-CROSS जो है थोड़ी सी बड़ी है, लंबी है VITARA BREZZA से, इस वजह से उसका व्हील बेस भी ऑब्वियसली लंबा होगा, इस वजह से उसका लेग रूम स्पेस थोड़ा सा आपको बेटर मिलेगा। S-CROSS में हाइट देखें तो हाइट VITARA BREZZA की ऊंची है, तो हाइट में अगर देखें तो VITARA BREZZA थोड़ी लंबी, हाइट इसकी अच्छी लगेगी तो थोड़ी बड़ी लगेगी दोस्तों। तो लंबाई और हाइट दोनों के फ़ायदे हैं। लंबाई का फ़ायदा पार्किंग में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है, तो ये डिपेंड करता है दोस्तों आपको किस तरह का आपका प्रेफरेंस है।
इसके बाद अगर हम बात करें ग्राउंड क्लियरेंस की तो वो भी विटारा की थोड़ी सी बेटर है, ज़्यादा फ़र्क नहीं है, लेकिन थोड़ा सा एरोडाइनमिकली VITARA BREZZA आपको हाईवे पे अच्छी राइड देगी। आ, लेकिन अगर आपको बम्पी रोड्स हैं, रफ रोड्स हैं, तो उसमें आपको S-CROSS थोड़ी सी बेटर अच्छी लगेगी, क्योंकि ग्राउंड क्लियरेंस थोड़ी सी कम है तो थोड़ा सा लेफ्ट राइट करना और रफ रोड्स के हिसाब से थोड़ी सी बेटर रहेगी। दोस्तों इसमें भी आपकी पर्सनल प्रेफरेंस है, जो भी वो आप देख सकते हैं। तो दोस्तों डिज़ाइन की हमने बात करी तो डिज़ाइन में देखेंगे तो S-CROSS और VITARA BREZZA में कोई ज़्यादा खास डिफरेंस नहीं दिखा। तो यहाँ पे हो गया है टाई। आ, अगली जिस करेंगे वो करेंगे परफॉर्मेंस की। तो परफॉर्मेंस में देखते हैं इन दो स्पेशल कार्स में कौन सी बेटर परफॉर्मिंग है। सबसे पहले इंजन की बात करते हैं, दोनों में ही न्यू 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन है जो कि हाइब्रिड टेक्नोलॉजी के साथ आता है, तो यहाँ तो कोई डिफरेंस है नहीं। आ, अगर देखें कौन से ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों ट्रांसमिशन में S-CROSS आती है, VITARA BREZZA भी दोनों में आती है, लेकिन एक जो डिफरेंस है वो है इसकी स्मार्ट हाइब्रिड टेक्नोलॉजी का, जो कि आ, सभी वेरिएंट्स में आती है S-CROSS के, लेकिन विटारा के सिर्फ ऑटोमेटिक वेरिएंट्स में आती है दोस्तों। तो यहाँ पे थोड़ी सी बाजी मारी है हमारे S-CROSS ने, इस वजह से बेटर माइलेज है मैनुअल का, लेकिन ऑटोमेटिक में सिंस स्मार्ट हाइब्रिड टेक्नोलॉजी आती है तो वहाँ पे VITARA BREZZA ने थोड़ी सी बेटर परफॉर्मेंस दी है। तो यहाँ पे दोनों ही बाजी मारी हैं। वेट की बात करें तो 40 किलो हल्की है S-CROSS, थोड़ी बेटर परफॉर्मेंस देती है। उसके अलावा बूट स्पेस बेटर है S-CROSS का, सिक्सटी फोर्टी का जो पीछे सीट का ऑप्शन होता है आगे कर सकते हैं, वो भी आपका बेस वेरिएंट से S-CROSS में शुरू होता है। इसके अलावा बिल्ड क्वालिटी तो दोनों की सेम है। ग्लोबल सी प्लेटफॉर्म पे मारुति सुजुकी ने काफ़ी काम किया है, दोनों ही उस प्लेटफॉर्म पे बिल्ट है, तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी है इस इन दोनों गाड़ियों की। लेकिन जो फीचर्स एडिशनल आ रही हैं S-CROSS में वो आ रही हैं, डिस्क ब्रेक्स एडिशनल हैं, ब्रेक असिस्ट का एक फीचर है, सुजुकी कनेक्ट का एक फीचर है जिससे कि आप व्हीकल ट्रैकिंग कर सकते हैं, टच स्क्रीन है सात एम एम की। आ, तो फीचर वाइज देखें तो S-CROSS थोड़ी सी बाजी मार रही है, थोड़ी क्या काफ़ी ज़्यादा मतलब डिफरेंस है S-CROSS और VITARA BREZZA का परफॉर्मेंस के टर्म्स में, लेकिन इस परफॉर्मेंस के लिए वो चार्ज भी कर रहे हैं। बात करेंगे प्राइस की। हाँ तो दोस्तों फीचर पैक्ड तो S-CROSS हमें दिख रही है, जैसे कि हमने अभी थोड़ी देर पहले बात करी, लेकिन प्राइस कितनी है तो प्राइस देखिए उसकी 8.39 से 12.39 लाख वेरी करती है। वहीं तरफ दूसरी तरफ VITARA BREZZA जो कि ऑलमोस्ट एक सवा लाख सस्ती है S-CROSS से। तो दोस्तों यहीं पे डिफरेंस आता है। अगर आपको फीचर पैक कार चाहिए तो आपको एक सवा लाख एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, लेकिन अगर आप थोड़ा फीचर से कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं तो एक सवा लाख रुपए कम ले दे के आप VITARA BREZZA की तरफ जा सकते हैं।
बात करता हूँ मैं अपने फाइनल वर्डिक्ट की, जहाँ पे एक तरफ है S-CROSS, एक तरफ है VITARA BREZZA। बहुत ही क्लोज कंपटीशन है, लेकिन एक बात हमें जो ध्यान रखनी पड़ेगी वो ये है कि दोनों का ही सेगमेंट बिल्कुल अलग है। SUV दोनों ही हैं, लेकिन SUV में भी एक तरफ हमारे पास है विटारा जो कि कॉम्पैक्ट SUV है, दूसरी तरफ है S-CROSS जो कि थोड़ी सी कॉम्पैक्ट से प्रीमियम कैटेगरी में आती है, तो प्रीमियम SUV सेगमेंट में पोजीशनड है। मारुति सुजुकी ने इसको उस तरह से पोजीशन किया है। राइवल्स भी इसके बिल्कुल अलग हैं। VITARA BREZZA जो कम्पीट कर रही है वो Tata Nexon, Hyundai Venue, EcoSport जैसी कार से कर रही हैं, और दूसरी तरफ S-CROSS जो है क्रेटा, सेल्टोस और निसान किक्स जैसी कार से कम्पीट कर रही हैं। ये थोड़ी सी नेक्सा प्रीमियम सेगमेंट में बैठी हुई है, ये हमारी Arena sub four compact SUV segment में VITARA BREZZA है। तो सेगमेंट काफ़ी दोनों का अलग है, तो बिल्कुल एकदम से हम दोनों को कंपेयर डायरेक्टली नहीं कर सकते हैं दोस्तों। एक फीचर पैक्ड है, एक लेकिन प्राइस बेस्ड ऑफरिंग है जो कि थोड़ी सस्ती है, लेकिन फीचर्स भी उस हिसाब से थोड़े से कॉम्प्रोमाइज्ड हैं। एक का डिज़ाइन क्रॉसओवर है, एक का बॉक्स शेप्ड SUV है, एक थोड़ी लंबी है, एक थोड़ी ऊंची है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। तो दोस्तों ये सब बॉयल डाउन करता है सिंपल एक चीज़ पे कि आपकी प्रेफरेंस क्या है। आपको फीचर पैक्ड पसंद है तो आप S-CROSS की तरफ जा सकते हैं, आपको डिज़ाइन अगर क्रॉसओवर टाइप का पसंद है तो S-CROSS देख सकते हैं, लेकिन अगर आपको बिल्कुल ही SUV टाइप चाहिए जिसकी ग्राउंड क्लियरेंस भी ज़्यादा हो, हाइट थोड़ी लंबी हो, तो आप बिल्कुल VITARA BREZZA की तरफ जा सकते हैं, लेकिन वहाँ पे आपको थोड़ा सा फीचर्स में कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, लेकिन प्राइस आपको थोड़ी सी इकोनॉमिकल मिल जाएगी। तो दोस्तों ये था मेरा फाइनल वर्डिक्ट। बहुत ही स्पेशल कार्स हैं, आपकी पर्सनल प्रेफरेंस के हिसाब से आप इनमें से किसी एक की तरफ जा सकते हैं। तो दोस्तों मैं था प्रोडक्ट REVIEW, मेरा ये रहा चैनल IITIIM ProductReviewer। मैं हर तरह की चीज़ आपके लिए Review करता हूँ, 12 प्रोडक्ट्स को Review कर चुका हूँ। प्लीज़ लाइक करिए, कमेंट करिए और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। आगे भी इंटरेस्टिंग वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों, all the best, stay safe, stay healthy, bye bye.